नमस्कार friends, right with Prem YouTube channel में आपका स्वागत। फ्रेंड्स, जो आप शैडो का इफेक्ट देख रहे हैं जो कि हमने photoshop cs थ्री में बनाया है, आप इसे किसी भी photoshop में बना सकते हैं और बिल्कुल इजी है। छोटा सा एक इफेक्ट, आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, एक कम टाइम में आपको शानदार सा इफेक्ट बनाना सिखा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस इफ़ेक्ट को फ़िलहाल हम यहाँ से हटा देते हैं, पूरा नई तरीके से बनाएंगे और आपको बताएंगे कि इसे आप किस प्रकार से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ से एक फ़ाइल लेना है। आप किसी भी साइज़ का फ़ाइल ले सकते हैं। मैं थंबनेल साइज़ का ही फ़ाइल ले रहा हूँ, उसी पर मैं बनाऊँगा। ओके कर दिया मैंने। मैंने यहाँ पर एक पेम्पलेट ले लिया है जो कि न्यू फाइल है। यहाँ पर हम कलर फिल करेंगे। तो यहाँ पर हम ऊपर जो है ब्लैक कलर रखना चाहते हैं, फोरग्राउंड कलर, और अल्ट बैक स्पेस प्रेस करेंगे, बिल्कुल ब्लैक कलर फिल कर लिया हमने। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से हम टी को प्रेस करेंगे या टाइप टूल लेंगे। उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ से इसका कलर जो है, यहाँ से आपको वाइट कलर लेना है और ओके करना है। वाइट कलर लेने के बाद में आप यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से आपको फॉन्ट चूज करना है, ऐसा फॉन्ट जो कि बड़ा हो। मैं यहाँ पर इम्पैक्ट जो फॉन्ट है उसको ले रहा हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और उसके बाद में मैं यहाँ पर टाइप करूँगा एस, ठीक है। यहाँ पर मैंने एस टाइप कर लिया। उसके बाद में मैं यहाँ से मूव टूल सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर ऑटो सेलेक्ट जो होगा आपके यहाँ से अनचेक कर दीजिए और उसके बाद उसको सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल टी करेंगे और उसे थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर ले आता हूँ। उसके बाद में इसमें छः अक्षर होते हैं तो मैं इसकी छः कॉपी बना देता हूँ। पहली कॉपी बनी हुई है, कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और ये डुप्लीकेट बन जाएगी। और इस प्रकार से हमने पांच कॉपी बना ली। तो ये छः लेयर जो है हमारी हो गई, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। अब सबसे पहले हम इसको क्लिक करते हैं और शिफ्ट बटन प्रेस करके इसको आगे ले जाते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद में उसको सेलेक्ट करेंगे, सेकंड लेयर को सेलेक्ट करेंगे, टी प्रेस करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और बैक स्पेस से इसको हटा देंगे और यहाँ पर दूसरा अक्षर टाइप करेंगे, ठीक है। उसके बाद मूव टूल को सेलेक्ट करेंगे और शिफ्ट के साथ पकड़ करके उसको इसके पास में ले आएंगे। शिफ्ट के साथ पकड़ने से ये होता है कि इसकी जो लेंथ होती है वो बराबर आएगी।
तो हम इसको यहाँ पर सेट कर दिए। दूसरे को सेलेक्ट किया हमने और उसके बाद टी प्रेस किया और इसको सेलेक्ट किया, बैक स्पेस से इसको हटाया और ए प्रेस किया, ठीक है। उसके बाद में मूव टूल को सेलेक्ट किया दोबारा और उसको पकड़ करके शिफ्ट के साथ इसके पास में खिसका दिया। वापस सेलेक्ट किया, टी प्रेस किया, बैक स्पेस प्रेस किया, डी प्रेस किया और उसके बाद में उसको भी इसके पास में ले आए, ठीक है। उसके बाद में उसको सेलेक्ट किया, टी प्रेस किया, बैक स्पेस दबाया, ओ प्रेस किया, मूव टूल लिया और उसको उसके पास में ले आए, ठीक है। उसके बाद में जो बची हैं उस पर भी प्रेस किया, टी प्रेस किया, बैक स्पेस प्रेस किया और डब्लू प्रेस किया, ठीक है, ओके। उसको भी शिफ्ट के साथ पकड़ करके उसके पास में ले आए, ठीक है। उस प्रकार से सारे अक्षर आ गए। फ्रेंड्स एक बार पूरे को सेलेक्ट कर लिया हमने, कंट्रोल टी प्रेस किया और थोड़ा सा हम इसको फैला देते हैं, ठीक है, इतना, ठीक है। उसके बाद में एंटर प्रेस किया और फिर एक को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब हमको क्या करना है, अब सबसे पहले यहाँ पर इनको यहाँ से अलाइन कर लेंगे हम। तो सबसे पहले एस है तो उसको हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं एस, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप एस, उसके बाद एच, ए, डी, ओ और डब्लू, पूरा नाम हो गया। उसके बाद में क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मास्क ऐड करेंगे। मास्क ऐड करने के बाद यहाँ पर ग्रेडियंट टूल को क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से तीसरा नंबर जो है ब्लैक एंड वाइट उसको क्लिक करना है और ओके कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ से पकड़ना है, यहाँ से प्रेस करना है, शिफ्ट प्रेस करने के बाद में इसको यहाँ पर ड्रॉप करना है, ठीक है। दूसरी लेयर पर भी आपको मास्क ऐड करना है और यहाँ से शिफ्ट प्रेस करके ऐड करना है। तीसरी लेयर पर भी मास्क ऐड करना है और उसके बाद में वापस यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पर कर देना है, ठीक है। चौथी लेयर पर भी आपको मास्क ऐड करना है और उसके बाद में इस कॉर्नर से उस कॉर्नर तक उसको प्रेस करना है, ठीक है। हमारे पास में गार्डियन टूल सेलेक्ट है इसीलिए ये सब हो रहा है, ठीक है। आगे की सेलेक्ट की, मास्क ऐड किया और यहाँ से यहाँ तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। उस पर भी हमने मास्क ऐड किया लास्ट वाली अंतिम और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। इस प्रकार से इतना इफेक्ट जो है हमारे पास में हो गया। उसके बाद में सबको सेलेक्ट करना है और कंट्रोल जी से ग्रुप कर देना है, या फिर आप लेयर में जाएंगे न्यू और यहाँ पर भी ग्रुप फ्रॉम लेयर, यहाँ से भी आप लेयर ग्रुप कर सकते हैं, ठीक है।
ग्रुप कर देने के बाद में इसके ऊपर क्लिक करना है और डुप्लीकेट ग्रुप बनाना है आपको। ओके करना है, डुप्लीकेट ग्रुप बन जाएगा। नीचे वाले ग्रुप पर क्लिक करना है और यहाँ से इसकी ऑपोसिटी आपको 25% कर देनी है, ठीक है। 25% कर देने के बाद नीचे वाले को दोबारा सेलेक्ट करना है, कंट्रोल टी करना है और यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर यहाँ पर 100% है सेट वर्टिकल स्केल, वहाँ पर माइनस हंड्रेड परसेंट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद में उसको नीचे ले आना है आपको, ठीक है, इस प्रकार से नीचे आ गया। और उसके बाद में उसी लेयर पर वापस एक मास्क ग्रुप पर ऐड करना है और उसी टूल को सेलेक्ट किए हुए रखना है और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप इस साइड कर देना है। तो इस प्रकार से एक शेडो जो है आपके यहाँ पर बन चुका है। मूव टूल को सेलेक्ट करूँगा, दोनों को सेलेक्ट करूँगा, टी प्रेस करूँगा और इसे जहाँ एडजस्ट करना है वहाँ एडजस्ट कर दूँगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो है शेडो का इफेक्ट जो है बन करके तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, एक छोटा सा ट्यूटोरियल था और आपको बताना उचित समझा मैंने, इसलिए आपको बताया हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर ट्यूटोरियल अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और आपको कैसा लगा है कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। और कुछ अगर आपकी चॉइस है तो कमेंट में बताएं, आप बना करके बताना कि आप आपसे ये किस प्रकार से बनता है, ठीक है फ्रेंड्स। मिलेंगे नए ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।